ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की श्रृंखला में हमने संपूर्ण स्वास्थ्य, शारीरिक, मानसिक स्वास्थ्य देखा, चिंता की बीमारी के बारे में देखा। आज हम दूसरी बहुत कॉमन मानसिक बीमारी के बारे में देखने वाले हैं और वो बीमारी है डिप्रेशन या निराशा की बीमारी। इस समय ज़्यादातर लोग इस बीमारी से ग्रसित है। जिस तरह से हम जीवन पद्धति जी रहे हैं, डिप्रेशन बढ़ते जा रहा है। डिप्रेशन की बीमारी एक स्पेक्ट्रम है, इसमें बहुत सारी बीमारी आती हैं। मैं फिर से यहाँ पे फ़र्क करना चाहूँगा कि डिप्रेशन एक बीमारी है। मेरे पास बहुत लोग आते हैं और सामने से आके बोलते हैं कि मुझे डिप्रेशन हो गया है। यहाँ पर हमको ध्यान में रखना है कि मूड उदास होना और डिप्रेशन की बीमारी होना, ये दोनों अलग बातें हैं। मूड उदास लगना और डिप्रेशन की बीमारी होना, ये दोनों अलग बातें हैं। हम सबका मूड कभी ना कभी लो रहता है। इसका मतलब ये नहीं कि हमको डिप्रेशन की बीमारी है, इसलिए ये शब्द इस्तेमाल नहीं करें। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि बार-बार इस शब्द का इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि हमारा अंतर्मन सुन रहा होता है। डिप्रेशन की बीमारी हम कब कहते हैं कि जब उस व्यक्ति में तीन प्रमुख लक्षण आते हैं, इनको हम ट्रायड कहते हैं अंग्रेजी में। और वो ट्रायड क्या है, तो तीन शब्द है, हेल्पलेस, होपलेस और वर्थलेस। हेल्पलेस माना मेरी कोई मदद नहीं कर सकता, होपलेस माना मेरे जीवन में कोई होप या उम्मीद बची नहीं है, और वर्थलेस माना मैं किसी काम का नहीं हूँ। ये तीन प्रमुख लक्षण हैं। और जब ये लक्षण कम से कम पंद्रह दिन तक लगातार रहते हैं, तब आपको डिप्रेशन की बीमारी हो सकती है। आप खुद इसका डायग्नोस नहीं कीजिएगा, आप प्रोफेशनल डॉक्टर के पास जाके इसका निदान कीजिएगा। डिप्रेशन, जैसे मैंने कहा, बहुत सारी बीमारियां हैं। जो मुख्य डिप्रेशन की बीमारी है उसको हम कहते हैं मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर। बाकी जो डिप्रेशन है, जैसे परसिस्टेंट डिप्रेसिव डिसऑर्डर, माना आपका मूड हमेशा लो रहेगा लंबे समय तक। तीसरा है कुछ बीमारियों के साथ डिप्रेशन आता है, जैसे अगर एक माँ अपने बच्चे को जन्म देती है तो जन्म देने के बाद वो डिप्रेशन में जाती है, तो उसको पोस्टपार्टम डिप्रेशन कहते हैं। वो अपने बच्चे को दूध भी नहीं पिलाती है। फिर उसके बाद शारीरिक बीमारियों के साथ डिप्रेशन आता है, जैसे हार्ट के अटैक के बाद डिप्रेशन आएगा या कैंसर के बाद डिप्रेशन आएगा, ये भी डिप्रेशन है।
और फिर डिप्रेशन एक बहुत बड़ी मानसिक बीमारी का एक हिस्सा है जिसको हम बाइपोलर डिप्रेशन, जिसमें टिपिकली वो साइकिल में चलता है, तीन महीना वो उन्माद में रहेगा, तीन महीना डिप्रेशन में रहेगा, ये साइकिल बदलता रहता है, एक महीने का पंद्रह दिन का भी हो सकता है। तो इस तरह से डिप्रेशन है। और एक एटिपिकल डिप्रेशन है जिसमें जैसे क्लासिकल सिम्टम्स डिप्रेशन के नहीं होते हैं तो उसको एटिपिकल डिप्रेशन कहते हैं, माना टिपिकल नहीं है। और इसके साथ में ऐसा भी डिप्रेशन है जो दवाई को रिस्पॉन्ड नहीं करता है, माना कितना भी दवाई, जो प्रमुख दवाई है, दो या तीन दवाई आप हाईएस्ट डोज में देने के बाद भी ठीक नहीं होता, उसको रेजिस्टेंट डिप्रेशन कहते हैं। डिप्रेशन का सबसे बड़ा नुकसान है कि उसके एंड स्टेज में व्यक्ति को आत्महत्या के विचार आते हैं और व्यक्ति अपने जीवन को समाप्त कर सकता है। इन सबको हम बचा सकते हैं। खुशी की बात है कि डिप्रेशन के ऊपर अच्छी दवाइयाँ और अच्छी थेरेपीज़ अवेलेबल है। मैं स्वयं सीबीटी थेरेपी का इस्तेमाल करता हूँ, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। इससे बहुत सारे डिप्रेशन के मरीज़ ठीक हुए हैं। डिप्रेशन को अच्छा गाइडेंस मिले, अच्छा काउंसलिंग हो, अच्छी दवाइयाँ मिले और अपने जीवन पद्धति को वो संतुलन में लाए तो हम डिप्रेशन को ठीक कर सकते हैं। मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि मेडिटेशन, उसमें भी brahmakumaris राजयोग मेडिटेशन से बहुत लोगों को डिप्रेशन में मदद मिली है, दवाइयों का डोज कम हुआ है। रेजिस्टेंट डिप्रेशन का केस मेरे पास था, जो पंद्रह साल से डिप्रेशन की गोली खा रहा था, वो भी मेडिटेशन से ठीक हुआ है। तो हमको भले हम किसी भी डिप्रेशन की स्टेज में हो, किसी से बात करने का दिल नहीं करता है, रोने का दिल करता है, अकेला रहने का दिल करता है, अगर लंबे समय तक आपको ये लक्षण है तो आप कृपा करके जल्द से जल्द थेरेपिस्ट की सलाह लें। केवल बात करने से सभी डिप्रेशन नहीं जाते हैं, दवाई लेना ज़रूरी होता है। तो हम यही मानते हैं कि दवा और दुआ, इन दोनों को हम इस्तेमाल करें तो डिप्रेशन में बहुत अच्छे रिज़ल्ट आते हैं। और अगर कोई व्यक्ति आत्महत्या के विचार उसको आते हैं तो उसको जल्द ही डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि इन विचारों को हम रोक सकते हैं। तो आप या आपके रिश्तेदार कोई भी अगर डिप्रेशन की समस्या से जूझ रहा है तो चिंता करने की बात नहीं, इसका इलाज अवेलेबल है। सही दवाई, सही थेरेपी, जैसे मैंने सीबीटी कहा, मेडिटेशन और जीवन में लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस हम करें तो हम डिप्रेशन की दीवा बीमारी को या तो नियंत्रण में रख सकते हैं या पूरी तरह से इससे मुक्त हो सकते हैं। अच्छा, ओम शांति।